सेटन हमारे सॉर्मडल का सबसे सुन्दर प्लैनेट है और जो इस प्लैनेट को इतना ज़्यादा सुन्दर बनाता है वो है इसके रिंग्स सेटन सौरमिडल का दूसरा सबसे बरा प्लैनेट है जिसका डायमिटर अर्थ का दस गुना है यह संसे दूरी के अनुसार शट्टे अस्थान पराता है पहले वैगयनिक मानते थे कि सनी गरह के जो रिंग्स है वो खुद इस गरह के जितना ही पुराना है पर नए रिसर्च बताते है कि यह रिंग्स प्लैनेट की तुलना में काफी नए है वैगयनिक के अनुसार आज से सौ मिलियन साल पहले जब डाइनसोर धर्थी पर मौजुद है तब ही इस गरह के रिंग्स का निर्मान हुआ था कहा जाता है कि आज से सौ मिलियन साल पहले सनी गरह का एक चंद्रमा इसके काफी निकट आ गिया जिस वज़े से सैटन की ग्रैविटी ने इस चंद्रमा को नश्ट कर दिया जिससे बाद में सैटन के रिंग्स का फॉर्मेशन हुआ जिस वज़े से सैटन आज इतना सुन्दर दिखता है लेकिन सैटन का रिंग्स ज्यादा समय ते टिकने वाला नहीं है रिशर्च बताते हैं कि सनी गरह अपना रिंग्स धीरे-धीरे लूज कर रहा है जो आने वाले चार्सो मिलियन सालों में पूरी तरह गाइब हो जाएगा चार्सो मिलियन साल सुनने में काफे जादा समय लगता होगा लेकिन ब्रह्मान के टाइम स्किल पर ये समय कुछ सेकंड के बराबर है लेकिन तब तक हम इनसान धर्ती पर मौजद भी नहीं रहेंगे